नमस्ते बच्चों। क्लास दसवीं विषय गणित और प्रश्नावली अपनी सर्किल चल रही है बारहवीं और बारह पॉइंट एक के जो क्वेश्चन है उसके बारे में अपने पहली प्रश्नावली वीडियो में समझ चुके हैं। उसके बाद अपने दूसरी वीडियो में थ्योरम की थी। बारह पॉइंट दो में जो भी काम आएगी वो जितनी भी आपकी थ्योरम थी वो अपने बारह पॉइंट दो की पहले की जो वीडियो है उसमें कर चुके हैं। अब अपनी इस वीडियो में अपने बारह पॉइंट दो के जो क्वेश्चन है उनको हल करेंगे। तो देखो पहला क्वेश्चन क्या दे रखा है, सत्य असत्य दे रखा है और ये सारे जो क्वेश्चन है जो अपने पहली वीडियो कर चुकी हैं उसको आपने समझा होगा तो इन सभी क्वेश्चनों के उत्तर आप आसानी से दे सकते हो कि कौन सा सत्य है और कौन सा असत्य है और क्यों है, ये भी आपको पता चल जाएगा। तो देखो पहला क्वेश्चन क्या दे रखा है कि एक वृत्त की ए बी सी डी दो जीवाएँ हैं, उनकी माप दे रखी है तीन और चार है और उनके द्वारा केंद्र पर जो अंतरित कोण है वो दे रखे हैं सत्तर और चालीस है। अब देखो ए बी का माप कितना है तीन, ए बी का माप कितना है तीन, सी डी का माप कितना है चार और ए बी कितना कोण बनाती है सत्तर डिग्री और सी डी कितना बनाएगी चालीस डिग्री। अब देखो ए बी का माप तो तीन है लेकिन कोण कितना बना रही है सत्तर डिग्री, मतलब बड़ा कोण बना रही है और सी डी का माप चार है और वो छोटा कोण बना रही है। क्या ऐसा पॉसिबल है? जो जीवा जितनी बड़ी होगी, जिसकी माप बड़ी होगी, उसके द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण भी क्या होगा, बड़ा होगा। लेकिन यहाँ पे क्या दे रखा है, उल्टा दे रखा है। बड़ी जीवा तो छोटा कोण अंतरित कर रही है और छोटी जीवा क्या कर रही है, बड़ा कोण केंद्र पर अंतरित कर रही है। तो यह क्या हो गया, असत्य हो गया। दूसरा क्वेश्चन देखो कि एक वृत्त की जीवाएँ जिनकी लंबाइयाँ दे रखी है, फिर वापिस से कितनी दे रखी है, दस सेंटीमीटर और दूसरी दे रखी है आठ सेंटीमीटर। एक जीवा की लंबाई दस है, दूसरी है आठ और उनकी केंद्र से दूरी कितनी है, दस वाली है वो केंद्र से आठ सेंटीमीटर दूर है और देखो दूसरी भुजा है आठ जीवा और उसकी केंद्र से दूरी कितनी है, पांच है। अब ये एक बात को समझो कि ये आपके पास सर्कल है और ये सर्कल का केंद्र बिंदु है, केंद्र है। तो अब जो सर्कल की लंबाई जितनी बड़ी होगी वो कहाँ होगा, इसके आसपास होगा, और जिसकी लंबाई छोटी होगी वो उसके नीचे केंद्र की तरफ। सबसे जो बड़ी जीवा होती है कौन सी होती है, जो केंद्र से गुजरती है। तो बड़ी जीवाओं की लंबाइयां इसके आसपास होगी, नीचे की तरफ ये वाला भाग आपको संकरा लग रहा है तो यहाँ पे जीवाओं की लंबाइयां क्या होगी, छोटी होगी। अब देखो यदि मान लो ये वाली है आठ सेंटीमीटर, फिर दस वाली कहाँ होगी, उसके ऊपर होगी। लेकिन इसने क्या कहा है, केंद्र से जो दस वाली है वो तो उसकी दूरी तो आठ है और जो दूसरी है उसकी केंद्र से दूरी ये वाली दूरी, टोटल दूरी ये वाली कितनी कह रहा है वो पांच है। क्या ऐसा पॉसिबल है? नहीं, ऐसा बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है कि जो जीवा जितनी छोटी होगी, जो जीवा जैसे ये केंद्र है, जो जीवा जितनी छोटी होगी केंद्र से उसकी लंबाई क्या होगी, उतनी ही ज्यादा होगी। तो यह भी क्या हो गया, असत्य हो गया। दूसरा भी आपका असत्य। तीसरा क्वेश्चन देखो कि एक जो वृत्त की जीवाएँ हैं ए बी और सी डी में से प्रत्येक केंद्र से क्या है, चार सेंटीमीटर दूरी पर है, और तब वो क्या कह रहा है कि वो दोनों जीवाएँ समान है। तो ऐसा बिल्कुल सत्य है। क्यों सत्य है? अपने एक प्रमेय भी कर चुके हैं कि केंद्र से जो जिनकी दूरी समान होगी जीवाओं की, उनकी लंबाइयाँ समान होगी, या फिर यूँ कहेंगे यदि लंबाइयाँ दोनों की समान है तो केंद्र से उन दोनों की दूरी भी क्या होगी, समान होगी। तो ये उस प्रमेय के अकॉर्डिंग बिल्कुल सत्य है। इसके बाद देखो चौथा क्वेश्चन क्या है, ओ और ओ डैश केंद्रों वाले दो सर्वांगसम वृत्त दे रखे हैं, ए और बी दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद कोण करते हैं। इनके जो है वो क्या है, ए ओ बी, और इनके द्वारा जो अंतरित कोण है वो क्या है, बिल्कुल समान है कि दो क्या है, सर्वांगसम वृत्त हैं और ए और बी दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करते हैं। सर्वांगसम है, ये ए बिंदु मान लो और ये वाला बिंदु क्या मान लो, इसको बी मान लो। तो ये क्या कह रहा है कि इनके द्वारा जो अंतरित कोण है ये वाला, और इधर अंतरित कोण होगा ये वाला, तो ये ओ है, ये ओ डैश है, दोनों क्या है, सर्वांगसम है, उभयनिष्ठ जीवा है, दोनों की समान जीवा है, तो उसके द्वारा जो अंतरित कोण होगा वो भी क्या होगा, फिर ये वाला कोण भी क्या होंगे, समान होंगे। केंद्र पर इनके द्वारा अंतरित कोण क्या होंगे, फिर समान होंगे। ये क्या है, सत्य है। इसके बाद देखो अगला क्वेश्चन दे रखा है कि तीन ऐसा तीन संरेख बिंदुओं से होकर एक वृत्त खींचा जा सकता है। बिल्कुल गलत है, तीन संरेख बिंदुओं से, इसका मतलब ये बिंदु, ये बिंदु, ये बिंदु, क्या इस प्रकार कोई सर्कल खींचा जा सकता है क्या? नहीं खींचा जा सकता। सर्कल तीन असरेख बिंदुओं पर खींचा जा सकता है, तीन सरेख बिंदुओं पर सर्कल नहीं खींचा जा सकता। सरेख का अर्थ होता है एक ही रेखा में, तो यह पॉसिबल नहीं है। इसके बाद देखो अगला क्वेश्चन कि दो बिंदुओं ए तथा बी से होकर चार सेंटीमीटर त्रिज्या का वृत्त खींचो यदि ए बी की लंबाई आठ है। आप क्या करो, चार सेंटीमीटर त्रिज्या का वृत्त खींच लिया, ये आपका केंद्र है, ये वाली दूरी कितनी है, चार सेंटीमीटर है, तो इधर वाली दूरी भी त्रिज्या होगी, ये भी कितनी है, चार है, टोटल कितनी होगी, आठ सेंटीमीटर होगी। इसको अपने ए बी मान सकते हैं, फिर ये एक बिंदु, एक बिंदु, ये टोटल दूरी आठ होगी ना। जीवा हो सकती है ए बी आठ, वो उसका व्यास भी हो ही सकता है। तो ये क्या है आपका, बिल्कुल सत्य है कि यदि त्रिज्या चार है तो उसकी दुगनी रेखा पर दो बिंदुओं से प्रतिच्छेदन से अपने कोई भी सर्कल खींच सकते हैं। तो ये क्या है, सत्य है। तो ये आपका पहला क्वेश्चन था, सत्य और असत्य वाला, जो पूरा हुआ। इसके बाद देखो दूसरा क्वेश्चन देखते हैं।
क्या दे रखा है दूसरा क्वेश्चन आपको? दूसरा क्वेश्चन दे रखा है कि यदि वृत्त की त्रिज्या तेरह सेंटीमीटर हो, आप कोई भी सर्कल बनाओ, यहाँ पे बना लो, बना लिया, इसकी जो त्रिज्या है वो कितनी दे रखी है इसने, तेरह सेंटीमीटर हो, इसकी एक जीवा की लंबाई कितनी है, दस सेंटीमीटर है, तो जीवा की केंद्र से दूरी ज्ञात करनी है। अब देखो ये सर्कल तो आपने बना लिया, ठीक है, देखिए दोबारा से समझो इस बात को कि ये आपके पास कोई सर्कल है, इसकी कोई जीवा है, इसकी लंबाई कितनी है, दस सेंटीमीटर है, ये केंद्र है, केंद्र से ये क्या होगी, त्रिज्या होगी, केंद्र से परिधि पर कोई भी बिंदु त्रिज्या होती है, ये कितनी होगी, तेरह सेंटीमीटर। और ये वाली रेखा खींचेंगे, केंद्र से जीवा पर कोई लंब डालते हैं कोई, तो ये वाला उसको क्या करता है, दो समान भागों में विभाजित करता है, विभाजित कर दिया कि टोटल दस है तो ये भी कितनी पांच, ये भी कितनी पांच। और इसने क्या पूछा है, जीवा की केंद्र से दूरी यानी कि क्या ज्ञात करनी है, ये वाली दूरी ज्ञात करनी है एक्स। ये अपने लंब खींचा है तो ये कितने डिग्री का कोण है, नब्बे डिग्री का कोण है। तो समकोण त्रिभुज में कौन सी प्रमेय लगती है, पाइथागोरस प्रमेय। वो क्या कहती है पाइथागोरस प्रमेय कि कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है आधार का स्क्वायर, कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। कर्ण क्या है, तेरह, तेरह सेंटीमीटर का जो स्क्वायर है, आधार कितना है, पांच का स्क्वायर प्लस लंब एक्स का स्क्वायर, इसके बराबर है एक्स स्क्वायर का। तो अपने को मान निकालना है तो यही पड़ा है, तेरह को तेरह से आप गुना करोगे या तेरह का जो स्क्वायर होता है वो कितना होता है, वन सिक्स नाइन। पांच को पांच से गुना करोगे तो आपके पास आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। एक्स स्क्वायर इन दोनों को घटाया तो कितना आ गया, एक सौ चौवालीस। एक्स स्क्वायर का मान है आपके पास एक सौ चौवालीस, तो एक्स का मान क्या आएगा, अंडररूट एक सौ चौवालीस, और इसको हल करोगे तो एक्स का मान आपके पास कितना आ जाएगा, बारह सेंटीमीटर। कितना आ जाएगा, बारह सेंटीमीटर आपके पास इसका मान आ जाएगा। जीवा के केंद्र से दूरी कितनी है, बारह सेंटीमीटर है। तो आपका ये जो दूसरा क्वेश्चन है, पहला और दूसरा पूरा हुआ। आगे के जो क्वेश्चन है वो अपने अगली वीडियो में करेंगे। धन्यवाद।